आप सभी लोग एक शब्द को सुनते होंगे, क्रीमी लेयर को, और आपने देखा होगा कि आप लोग अगर किसी एग्जाम का फॉर्म भरते हैं तो उसमें कई बार पूछ लेता है क्या आप क्रीमी लेयर की श्रेणी में आते हैं, अगर आप लोग ओबीसी के हैं, क्योंकि ये क्रीमी लेयर की जो अवधारणा है ये आपकी ओबीसी पर ही लागू होती है। और आप लोग जैसे ही करते होंगे कि एस, तो आपने देखा होगा कि आपकी फीस जो सामान्य वर्ग होता है उसके हिसाब से लागू हो जाती है। और इस तरह के कई फायदे होते हैं जो आपको क्रीमी लेयर में आप लोग आने के बाद नहीं मिल पाते हैं। और आपने ये भी देखा होगा कि कई बार ये भी मांग उठती रहती है कि जो एस टी एस सी है इन्हें भी क्रीमी लेयर की श्रेणी में लाना चाहिए। तो इसका सीधा सा आप लोग अर्थ समझिए। क्रीमी लेयर का सीधा सा मतलब यही है कि जो क्रीम, आप लोगों ने दूध का नाम सुना होगा, सुना क्या होगा, देखा भी होगा दूध, तो उसमें आप देखते हैं कि क्रीम आ जाती है ऊपर, आप लोग जब गर्म करते हैं उसे, तो उस क्रीम को आप लोग हटा दीजिए। यानी कि ओबीसी में जो सशक्त हो चुके हैं, जो जिनकी आर्थिक स्थिति सुधर चुकी है, उन्हें क्रीमी लेयर में डाल दीजिए। यानी कि वो अब मलाई खा चुके हैं, अब उन्हें मलाई खाने की जरूरत नहीं है। सीधी सी बात यही है। और आप देखते हैं कि अगर अभी वर्तमान की बात कर रहा हूं, अगर इन, आपकी इनकम 8 लाख रुपए प्रति वर्ष है तो आप क्रीमी लेयर की श्रेणी में आ जाते हैं। और आप देखते हैं कि हर 3 साल में इसे बढ़ाने की भी बात होती है। अभी आप देखेंगे 2017 में ये आय निर्धारित की गई थी और अब आने वाले समय में आप देखिए कितनी होती है, 10-12 लाख होती है, कितनी होती है, ये तो तभी मालूम चलेगा। तो इसके बारे में कुछ पॉइंट आपको बता देता हूं, अगर आपकी परीक्षा में कहीं आता है। और इस तरह के शब्द आप देखते हैं कि आपके दैनिक जीवनचर्या में कहीं ना कहीं आपको देखने को मिल ही जाएंगे। कोई आपसे पूछ लेता है। और फिलहाल आप लोग जब शुरू में रहते हैं, शुरुआत करते हैं, तो वहाँ आप लोगों को मालूम ही नहीं रहता है। और एक और मैं न्यूज़पेपर में कहीं पढ़ रहा था आर्टिकल कि आपने देखा होगा अगर आप लोगों को गरीबी रेखा का कोई फायदा मिलता था तो आपने देखा होगा कि अभी नए तरीके से कोई अवधारणा लाई गई है कि आप गरीबी से ऊपर उठ चुके हैं, तो आपको उसका फायदा भी नहीं मिलेगा। जो आप देखते थे ना कार्ड बनता था, कई लोगों के नाम हटा दिए गए हैं। तो ये चर्चा में क्यों है अभी? क्योंकि आप सभी बात जानते हैं कि अभी मानसून सत्र चल रहा है आपका, और इसमें कुछ सांसदों ने संसद के मानसून सत्र में क्रीमी लेयर को परिभाषित करने का मुद्दा उठाया हुआ है। उनका कहना है कि नए तरीके से इनकी परिभाषा आप लोग दीजिए। जो आठ हजार आठ लाख की जो सीमा रखी हुई है आपने हर साल में, इसे बढ़ाइए, क्योंकि आप देख रहे हैं जैसे अब आप लोग आगे बढ़ते जा रहे हैं तो आपकी इनकम भी बढ़ती जा रही है, ठीक है। इसके अलावा न्यायमूर्ति रोहिणी समिति ओबीसी कोटा के उपवर्गीकरण पर विचार कर रही है। यदि कोई विशेष समुदाय या समुदाय का समूह ओबीसी कोटा में से सबसे अधिक लाभान्वित हो रहा है तो इन विसंगतियों को इस प्रकार दूर किया जाए। यानी कि आप समझिए कि ओबीसी में कोई लाभान्वित हो चुका है, उसकी स्थिति सही हो चुकी है, तो उसे यहाँ से हटा दिया जाए। यानी कि आप कह सकते हैं कि एक तरह से उपवर्गीकरण एक और वर्ग बना दिया जाए। कुछ आपके और भी पॉइंट हैं, इन्हें भी याद रखिए। दूसरे पिछड़ा वर्ग आयोग यानी कि मंडल आयोग की सिफारिश के आधार पर सरकार ने अगस्त 1990 में सिविल पदों और सेवाओं में सामाजिक एवं शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों को के लिए 27% आरक्षित अधिसूचित किया था। लेकिन आपने देखा होगा कि ओबीसी का आरक्षण कई राज्यों में अभी 27% लागू नहीं है। उसमें से एक आप देखते हैं आपका एमपी भी है, और आपने देखा होगा कि अगर mppsc में आप लोगों ने देखा भी है कि कई लोग उसे लेकर कोर्ट भी गए हुए थे, ठीक है। तो याद रखिए, लेकिन ये सामाजिक और शैक्षणिक रूप से जो लोग पिछड़े हुए हैं उनके लिए है। इस चुनौती, इसे चुनौती देने के बाद सर्वोच्च न्यायालय ने नवंबर उन्नीस सौ तेरह, उन्नीस सौ बानवे में इंदिरा साहनी बाद ओबीसी के लिए 27% आरक्षण को बरकरार रखा था। हालांकि यह क्रीमी लेयर की अवधारणा के अधीन था। और इस केस को भी आप लोग याद रखिएगा, और इस तरह के जो भी केस हैं उन्हें भी आप लोग याद रखा करिएगा, क्योंकि जब आप आंसर लिखते हैं कहीं तो वहाँ आप लोग जरूर इन पॉइंटों को शामिल कर सकते हैं। तो याद रखिए अभी भी ओबीसी का 27% है, लेकिन ओबीसी में आप देखेंगे क्रीमी लेयर की अवधारणा लागू हो चुकी है। यानी कि आप अगर क्रीमी लेयर में आ चुके हैं, आप मलाई खा चुके हैं, क्रीम खा चुके हैं, तो आपको यहाँ से हटा दिया जाएगा। यह एक अवधारणा है कि उस सीमा को निर्धारित करती है जिसके भीतर ओबीसी आरक्षण लागू होता है। यद्यपि सरकारी नौकरियों उच्च शिक्षा संस्थाओं में ओबीसी के लिए 27% कोटा निर्धारित किया गया, किंतु जो लोग क्रीमी लेयर आय और माता-पिता के रैंक के आधार पर विभिन्न श्रेणियों के अंतर्गत आते हैं उन्हें इस कोटा का लाभ नहीं मिलता है। जो मैं बता रहा हूं ना उसी की बात हो रही है। जो क्रीमी लेयर में आ चुके हैं उन्हें इसका, इस कोटे का फायदा नहीं मिलता है। आय सीमा के अलावा क्रीमी लेयर की वर्तमान परिभाषा अभी भी समान ही है।
और क्रीमी लेयर के अंतर्गत परिभाषित श्रेणियों की अगर हम बात करें तो 5 लाख से अधिक आय जो सरकार में नहीं है उनके लिए मौजूदा सीमा 8 लाख रुपए प्रति वर्ष है। यानी कि सरकार और किसी पद पर नहीं है तो उसमें आप देखेंगे कि अगर आपकी इनकम 8 लाख रुपए प्रति वर्ष है तो आप लोग क्रीमी लेयर में आ जाएंगे, आपको इसका लाभ नहीं मिलेगा। आय सीमा हर 3 वर्ष में बढ़ाई जानी चाहिए, ऐसी एक तरह से अवधारणा है। और आप देखिए 2017 में लास्ट बार इसकी परिभाषित किया गया था और संशोधित किया गया था और इसे बढ़ाकर 8 लाख की गई थी। लेकिन आप देखिए कि आगे 3 साल आपका यानी कि 20 में आपका हो जाना चाहिए था। देखते हैं कब क्या होता है, ये तो अभी आने वाला वक्त बताएगा। इसे पिछली बार वर्ष 2017 में बढ़ाया गया था, अब 3 वर्ष से अधिक हो चुके हैं। इसीलिए मानसून सत्र में आपने देखा है कई सांसदों ने इसकी बात की है कि इसे नए तरीके से परिभाषित करना चाहिए। माता-पिता की रैंक की अगर बात करें तो सरकारी कर्मचारियों के बच्चों के लिए सीमा उनके माता-पिता की रैंक पर आधारित होती है, ना कि आय की। उदाहरण के लिए एक व्यक्ति को क्रीमी लेयर के अंतर्गत माना जाता है यदि उसके माता-पिता में से कोई एक संवैधानिक पद पर हो, यदि माता-पिता को सीधे ग्रुप ए में भर्ती किया गया हो, या फिर यदि माता-पिता दोनों, दोनों रूप बी ग्रुप में सेवाओं में हो। यानी कि उनके लिए आय जो माता-पिता सरकारी कर्मचारी हैं, यानी कि जिनके माँ-बाप सरकारी कर्मचारी हैं, उन्हें ये 8 लाख की सीमा निर्धारित नहीं की गई है। उन्हें आपका ग्रुप ए और ग्रुप बी के आधार पर उन्हें क्रीमी लेयर की बात की गई है। क्योंकि आप सभी जानते हैं कि जो ग्रुप ए में होंगे और ग्रुप बी में होंगे उनकी इनकम 8 लाख से अधिक होगी। ठीक है, यदि माता-पिता 40 वर्ष की आयु से अधिक से पहले पदोन्नति के माध्यम से ग्रुप ए में प्रवेश करते हैं तो उनके बच्चे क्रीमी लेयर में शामिल होंगे। सेना में कर्नल या उच्च पद के अधिकारी के बच्चे, नौसेना तथा वायुसेना में समान रैंक के अधिकारियों के बच्चे भी क्रीमी लेयर के अंतर्गत आते हैं। ऐसे ही अन्य कई मा-, मानदंड भी मौजूद हैं। तो आप लोग यहाँ समझ लीजिए सीधी सी बात कि अगर आपके माता-पिता कोई भी सरकारी जॉब नहीं करते हैं तब तो आपके लिए 8 लाख इनकम अगर आप लोग साल में कमाते हैं, आय होती है, तो आप लोग क्रीमी लेयर में आ जाते हैं। लेकिन आपके माता-पिता अगर सरकारी नौकरी करते हैं तो याद रखिए आपकी 8 लाख इनकम नहीं देखी जाएगी। यहाँ देखा जाएगा कि अगर आपके माता-पिता ग्रुप ए या फिर आप देखिए कि माता-पिता दोनों ग्रुप बी में सेवाएं दे रहे हैं, तब आपको क्रीमी लेयर में रखा जाएगा और इसका फायदा आपको नहीं होगा। ठीक है, मान लीजिए कि आप कांस्टेबल, आपके मान लेता हूं कि आपके पिताजी कांस्टेबल हैं, तो आप देखेंगे कि उनके, उनकी इनकम, उनकी जो नौकरी है वो 8 लाख तक नहीं पहुंच पाएगी। समझ रहे हैं आप लोग?
तो इसलिए आप देखेंगे कि आपको क्रीमी लेयर का फायदा मिलेगा। ठीक है, अगर ऐसा मान लिया जाता कि मान लीजिए कि आपके पिताजी अगर सरकारी नौकरी में हैं और आपको इस आधार पर अगर इस क्रीमी लेयर की परिभाषा दी जाती तो आप सोचिए कि फिर तो बहुत सारे इससे छूट जाते। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। सरकार के अगर हम लोग प्रस्ताव की बात करें तो कैबिनेट नोट के मसौदे में मसौदे में कहा गया कि क्रीमी लेयर का निर्धारण सभी प्रकार की आय जिसमें आयकर के लिए वेतन की गणना शामिल है पर किया जाना जाएगा, लेकिन किसी आय पर नहीं। और सरकार 12 लाख रुपए तक की आय पर आम सहमति पर विचार कर रही है, जबकि संसद समिति ने यह सीमा प्रतिवर्ष 15 लाख रुपए तक करने की सिफारिश की है। यानी कि सरकार 12 लाख पर मान रही है कि 12 लाख क्रीमी लेयर की अवधारणा में जो सम, आपकी पैसे की बात है ना कि 12 लाख अगर आपकी इनकम है तो आपको क्रीमी लेयर में रख दिया जाएगा। लेकिन जो संसद समिति है ये कहती है कि 15 लाख होनी चाहिए, मिनिमम 15 लाख अगर आपकी इनकम होती है तो आप लोग क्रीमी लेयर में आ जाएंगे और बाकी आपको फायदे नहीं मिलेंगे। इसने ओबीसी की क्रीमी लेयर श्रेणी के लिए वार्षिक आय सीमा की गणना करते समय वेतन और किसी राजस्व को बाहर करने की भी सिफारिश की है। यानी कि वेतन भी आप देखते हैं इसे भी बाहर करने की और कृषि राजस्व की भी बाहर करने की बात की गई है। तो यही कहानी है आपकी क्रीमी लेयर की। ठीक है, तो आप लोग अच्छे से समझ भी गए होंगे और नहीं समझे तो बताइएगा, नीचे आप लोग लिखिएगा, उसे भी समझा देंगे।